गौतम दा, ये लॉजिक आपके गले के नीचे उतरता है कि बीजेपी TMC की बी टीम है इसलिए हम हार गए। आप अपना घर नहीं बचा पाए, दूसरे का घर इसलिए क्योंकि वहां उनकी बी टीम है, सी टीम है।
देखिए, आज तक तो वामपंथी दल बंगाल में खास तौर पे वो समझ नहीं पाया कि क्यों वो सत्ता से चले गए। ऐसे वो बिहेव करते हैं कि आज ऐसे आज भी वो सत्ता में ही है कि सत्ता में आने वाले, लेकिन ऐसी स्थिति नहीं है। उनका जो लोग खिसक के चले गए, वोट बैंक चले गए, लोकसभा के वोट के दौरान तो सब जानते ही है, उनका वोट ही गया था बीजेपी के बाद। अभी थोड़ा बहुत 2% शायद हो सकता है कि वापस आए होगा, लेकिन बात कि वो जो यहाँ पे जो खेला में वो प्लेयर ही नहीं रहे, वो मैदान से बाहर है।
हम्म हम्म हम्म
ये तो समझना चाहिए ना, कैसे मैदान का अंदर आए खेला,
अच्छा, मैंने तो बोला कि असली खेला इनके साथ हो गया, आप तो कह रहे हैं खेला में ही शामिल नहीं है,
वो तो बाहर, वो तो अंदर खेलने में ही नहीं दिया गया।
खेलने ही नहीं दिया गया इनको।
खेला में ही तो नहीं है। खेला तो दो पार्टी में होता है, तीसरे पार्टी तो तीन पार्टी मिलकर तो खेलते नहीं है।
हाँ,
तो तीसरा पार्टी कैसे वो मैदान के पीछे।
अच्छा, वो कुछ बोल रहे हैं, वो कुछ बोल रहे हैं गौतम दास, सुन लेते हैं। क्या आप साहब जी बोलिए, क्या बोल रहे हैं?
मैं एक तरफ पूरा केंद्र की सरकार चुनाव लड़ रही थी और एक तरफ पूरे राज्य सरकार अपने संसाधनों से लड़ रही थी, ठीक है।
हम्म
और संसाधन का क्या रोल होता है इलेक्शन में बखूबी जानते हैं। और आप जितने तरह का विभाग है, आईडी है, ईडी है, इलेक्शन कमीशन, सब अपने इस्तेमाल कर रहे थे।
हम्म फिर तो आफ्ताब जी, मैं नहीं चाहता आपको बीच में टोकूं, लेकिन फिर तो आफ्ताब जी यही तो लॉजिक केरल में भी अप्लाई होता है ना। फिर तो राज्य सरकार वहां भी अपने संसाधनों के साथ लड़ रही थी, जिसका आप उदाहरण दे रहे हैं मुझे कि केरल में देख लीजिए बीजेपी का क्या हाल हुआ।
क्या देखिए, हमने वहां पे जो जीता है, आप इसको डिनाई नहीं कर सकते हैं कि इस कोरोना काल में एक साल में जितना बढ़िया हमने काम किया है उसकी वजह से हम रिबेक आए हैं। वहां केरला की जो सेंसिटिव जनता है जिसने हमको चुना है, नहीं तो वो हमको 5-5 साल पे चेंज करती थी, कभी यूपीए कभी एलडीएफ और यूडीएफ का चलता था।
तो फिर ये लॉजिक Mamata Banerjee पर क्यों नहीं अप्लाई होता है कि Mamata Banerjee ने अच्छा काम क्यों नहीं अच्छा काम किया?
और उसके बाद हमने जब वहां एक साल पहले जब फ्लड आया था, मैं एक बात बताना चाहता हूँ, एक साल पहले जब फ्लड आया था, सेंट्रल गवर्नमेंट के मदद नहीं करने के बावजूद हमने बहुत अच्छी रिलीफ चलाया था वहां, और इसकी वजह से जनता हमको वापस लाई है।
मैं मानता हूं आपकी बात, मैं आपकी बात मानता हूं। तो फिर ये उदाहरण जो आप केरल का दे रहे हैं, ये उदाहरण पश्चिम बंगाल पे क्यों नहीं लागू होता है सर?
देखिए भाई, एक बात जान लीजिए, पूरी तरह से दोनों ये इलेक्शन बंगाल का लड़ा गया, ये ध्रुवीकरण के आधार पर लड़ा गया पूरी तरह से। एक तरफ खेला होबे, एक तरफ वो ध्रुवीकरण करने की कोशिश कर रही थी, और जिस तरह से 2 साल से बीजेपी ने पूरी तरह से यूपी का एजेंडा।
मैं राहुल सर के पास आऊंगा, सोमा सिंघा मैं आपके पास आ रहा हूं। राहुल सर क्या लगता है आपको? देखिए, दो राष्ट्रीय पार्टियां और उनका इतना बुरा हाल कि एक सीट को तरस जाएं, और वो भी वो पार्टियां जिनका गढ़ रहा हो, 17 साल एक पार्टी, 34 साल एक पार्टी, और फिर आज ऐसा हाल आ जाए कि एक सीट ना मिल रही हो।
देखिए, एक तो विचारधारात्मक समस्या है, क्योंकि जो वामपंथी विचारधारा है वो भी उसका आकर्षण पश्चिम बंगाल में, पूरे उत्तर भारत में बहुत ज्यादा कम हुआ है। दूसरे, जो सीपीएम ने जो अपना एक ढांचा बनाया था कार्यकर्ताओं का और ऊपर से लेकर नीचे तक जो उनकी मशीनरी, चुनाव लड़ने की मशीनरी कही जाती थी, उस मशीनरी को पूरा का पूरा तृणमूल कांग्रेस ने ले लिया। उनके पास कार्यकर्ता बचे नहीं, कोई बहुत अपने को अलग करने वाली ताकत, कोई बौद्धिक ताकत वो उनके पास बची नहीं।
हम्म
उनके बुद्धिजीवी भी ज्यादातर टीएमसी में जाकर चले गए। उसके अलावा और जो कुछ रही कई कसर थी, जो कुछ भी ताकत उनमें थी, वो उन्होंने नुकसान अपना किया जब उन्होंने आईएसएफ जैसी पार्टी के साथ गठबंधन किया, जो उसने उनकी जो पंथ निरपेक्षता वाली छवि थी और जो राजनीति थी उसको ध्वस्त कर दिया।
हम्म हम्म
तो पूरा का पूरा उनका जो मुस्लिम वोट था लेफ्ट का, कांग्रेस का, वो इस समय लगभग पूरी तरह टीएमसी को गया है।
तो राहुल सर, फिर इस चुनाव को क्या ऐसे भी देखें कि Mamata Banerjee ज्योति बसु के बाद पश्चिम बंगाल में अब एक कल्ट फेस बन चुकी हैं पॉलिटिक्स का?
ये साफ दिख रहा है। निश्चित रूप से वो बनने की ओर अग्रसर हैं। अब वो 30 साल रहेंगी कि नहीं रहेंगी ये कहना बहुत कठिन है, क्योंकि वो रिकॉर्ड कोई और दूसरा शायद अब पूरे देश में कहीं उसको तोड़ नहीं पाएगा।
हम्म हम्म
लेकिन उसके बावजूद अब 15 साल तो उनको मिल ही गए, तो 15 साल भी कम नहीं होता है आज की राजनीति में।
15 साल तो मिल ही गए। मैं एक सवाल सोमनाथ सिंघा रॉय से लेता हूं। सोमनाथ सिंघा रॉय, कोई असेसमेंट है? इतनी भारी जीत आप लोग दावा तो कर रहे थे, लेकिन क्योंकि तमाम Exit Polls में यह कहा जा रहा था कि लड़ाई बहुत कांटे की रहेगी, कई जगह पर दिखा भी, कई जगह आपके नेताओं के बयानों में भी ये फ्रस्ट्रेशन दिखी कि बीजेपी बहुत ज्यादा ताकत के साथ लड़ रही है। आखिर क्या गया जमीन पर वोटर्स के बीच, क्या संदेश गया जो उन्होंने एक बार फिर से आपको लगभग उतनी सीटें देते हुए दिख रहे हैं वो?
नहीं, मैं वही बात करना चाहता हूँ। गौतम से बहुत पुराना सांबादिक है, लेकिन उनका सब जब बात सुनता हूँ तब मेरा लगता है जी अभी गौतम दा उतना ठीक से नहीं देखता है पॉलिटिक्स, अभी उतना ठीक से नहीं देखता है। क्यों? तृणमूल कांग्रेस का जो था 211, आप देखिए 211 12 इसका आसपास ही है।
हम्म
सीपीएम का जो था 76 सीट, वो अभी कन्वर्ट होकर बीजेपी में चला गया, वो सीट चला गया।
हम्म हम्म
तो राम बाम का वोट किसमें गया, बाम का सीट किसको गया, तृणमूल को गया कि बीजेपी को गया? गौतम दा को ये पहले समझना चाहिए।
हम्म
आप लोग बोल रहा था ना बाम का वोट तृणमूल में आया, ऐसा नहीं हुआ। सीट देखिए 76 सीट से 0 हो गया, और ये लोग 3 से 81 हो गया।
हम्म
ज्यादा से ज्यादा सीट ये लोग आया जो सीपीएम का था, कांग्रेस का था, वो सीट
नहीं तो वो वाम तो कह रहे हैं कि टीएमसी और बीजेपी एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। वो तो कह रहे हैं टीएमसी लीडर्स बीजेपी में आ गए और इसलिए टीएमसी बीजेपी इतने सीट पा गई।
है ना। नहीं, तृणमूल का लीडर आ गया, लेकिन तृणमूल का सीट नहीं गया। सीट गया वामफ्रंट का, जो सीपीएम और कांग्रेस का जो 76 सीट था वो गया।
हम्म
तृणमूल 211 था, वो 211 तो है ही।
हम्म
और बीजेपी का प्रवक्ता बोल रहा था अभी 3 से हम लोग 81 हो गया। ये तो आप लोग बोल रहे हैं विधानसभा का इलेक्शन, आप लोकसभा का इलेक्शन लेकर आप लोग यहाँ पर चुनाव लड़ा था।
हम्म हम्म
आप लोग बोला था 2019 में हाफ, 2021 में पूरा साफ हो जाएगा।
हम्म
18 सीट जीता था, 2021 में लीड था, 121 सीट में बीजेपी का लीड था, अभी तो वो 80 भी क्रॉस नहीं कर पा रहा है, 77।
नहीं तो फिर आप क्या इस बात का संकेत दे रहे हैं क्या लोकसभा चुनाव का जिक्र करके कि 2024 में Mamata Banerjee क्या लोकसभा चुनावों में भी अब कुछ इसी तरह नेशनल पॉलिटिक्स में भी कुछ उतरेंगी क्या?
तो मैं ऐसा बात नहीं करता हूँ। ये जो लोकसभा इलेक्शन और विधानसभा इलेक्शन अलग होते हैं। यही तो Amit Shah नहीं आप बिल्कुल बोल रहे हैं, लेकिन ये बात Amit Shah और नरेंद्र मोदी का दिमाग में नहीं घुसते थे, इसीलिए ये लोग आगे बोल रहा था 2019 में हाफ, 2021 में साफ बोल रहा था अगली बार 200 पार।
बिल्कुल होते हैं, वो एक बार साबित भी हो गया फिर से।
Amit Shah जी ने परसों भी बोला मत सोचो, ये जो Exit Poll दिखा रहा है ये मत सोचो, देखो हम लोग बोल रहा हूँ 200 पार। जैसे देश चला रहा है ये लोग, ऐसे ही बंगाल भी चलाने की कोशिश कर रहा था।
तो नंबर 2 के लिए कौन सी पार्टी लड़ती है? हर पार्टी अपने कार्यकर्ताओं और अपने सैनिकों में जोश भरने के लिए टारगेट तो नंबर 1 का ही रखती है ना।
झूठ झूठ झूठ।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।